स्वास्थे और सौंदर्य के वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बगल के बेल आईकन को क्लिक कर दे ताकि हमारे आने वाले वीडियो की अबडेट्स आपको मिलती रहे स्वास्थी और स्वांदर्या हिवईकस पाफर ऑस समय सफेध वने से रोकता है विषकस पाफर में कई ऐसे जरूरी पौशक्तन नौजूद होते हैं जो बाल लोको मोटा और चमकदार बनाए रखने में मद्धे करते हैं इसके साथ ही सरसो तेल यानि मस्टरड ओइल बालो की गहराई से कंडिशनिंग करता है जिससे बालो की ड्राइनेस तूर हो जाती है सरसो की तेल में ओमेगा 3 और ओमेगा 6 फैटी एसीड के साथ साथ कई ऐसे पोशिक्ता तो पाई जाते हैं जो बालो को फैदा पहुचाते हैं नियमित सरसो का तेल लगाने से स्केल्प का ब्लड सर्गुलेशन बहतर होता है जिससे डेंडरप की समस्या नहीं होती है सरसो तेल बालो की जड़ो में जाकर उन्हें उचित पोशन देता है जिससे बाल मजबूत बने रहते हैं नियमित अपने बालो में सरसो का तेल लगाने से बालो में नैचुरल चमक आ जाती है सरसो तिल ना सिर्फ हेरफॉल को रोकता है बलकि बालू की ग्रोथ को भी बढ़ाता है हेरफॉल के समस्या होने पर सरसो का तिल लगाने से फायदा होता है वैसे तो हिविस्कस पाउडर और सरसो तिल दोनों ही अलग-अलग भी इस्तमाल में लाए जा सकते हैं लेकिन जब दोनों को साथ मिलाकर लगाय जाता है तो आश्यर जनक फायदा देखने को मिलता है तो फिर हिविस्कस पाउडर और सरसो तिल को अपने बालों में कैसे अपलाई करना है इसके बारे में जाने के लिए बने रेस फिर्यों के साथ इसके लिए एक बॉल में दो चमच हिविस्कस पाउडर ले ले इसके बाद इसमें दो चमच सरसो तिल डाल कर अच्छे से मिक्स कर ले जब यह अच्छे से मिक्स हो जाए तब इसे हे डाई ब्रश की मदद से अपने पूरे बालों में अपलाई कर ले एक से दो घंटा बालों में लगा रहने दे फिर किसी हरवल या माइल्ड शेंपू की सहता से बाल धो ले बहतर रिसल्ट पाने के लिए वीक में दो से तीन दिन इस बैक को जरू ट्राय करें हिविस्कस पाउडर और सरसो तिल से बना बैक बालों के लिए काफी फायदे मन माना जाता है नियमित इस बैक का इस्तिमाल करने से बालों की ड्रायनिस तो दूर होती ही है साथी बाल लंबे, घने और मजबूत भी बनते हैं तो फिर आज आपने इस वीडियो में बालों में हिविस्कस पाउडर के साथ सरसोते यानि मस्टर्ड और लगाने के कुछ बहतरीन फायदों के बारे में जाना आशा है आपको हमारा ये वीडियो आवश्य ही पसंद आये होगा हमारे नएने स्वास्थ्य और सौंदरिस सम्बंधी जानकारियों को पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिए हमारे वीडियो पसंद आई हूँ जिसे लाइक और शेयर चरूर करें ताकि इसी तरह हम नहीं नहीं जानकारियों आप तो पहुचाते रहें धन्यवाद